हेलो फ्रेंड्स ग्रीड विनिंग और मेरे सबी तैरे दोस्तों को जो लोग मुझे देख रहे हैं वीडियो पर उन सब दोस्तों को प्यार बरा सलाम और कैसे हैं फ्रेंड्स फ्रेंड्स जो लोग चायपत्ती बिजिनिस में नए हैं बिल्कुल नए और वो इस लाइन में एंट्री करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए बे जिचक कीजिए बहुत लोगों के मन में ये सवाल है कि कहीं ऐसा नहों कि हमारा पैसा बरबाद हो जाए हमारी इंवेस्ट बेकर हो जाए बहुत से लोग सोचते हैं कि हमारा पैसा न डूप जाए मेरी उन लोगों को एक ही सला है कि बिल्कुल मस सोचिए आप क्योंकि बविश्य का किसी को नहीं पता ये डिपेंड करता है आपकी क्वालिटी पर कि अन्दर जो गट्ज है आपके अंदर जो अफसे का बिल्यात है उसके ओपर डिपेंड करता है कि यह डिपेंड करता है कि आप अपनी चीज़ को दूसरों तक अच्छे से पहुचा सकते हैं, आपके मार्केटिंग के तरीक इस अगर आपको अपने उपर भरोसा है अपनी कावलियत पर तो आप समझ जाए कि आप इस काम को अवश्य करें यानि कि चायपति बिजनिस तो जो लोग नए हैं और इस लाइन में आपना प्रवेश्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए कोई दिकत नहीं है कि लेकिन इसमें आपने एक चीस समझनी होगी कि आप ने अपने माइंड को एप जयागा सेट करना होगा कि ऐसेट वह कैसे कि आपने है सेट ऐसे करना होगा आप चायपति का बिजनिस करना चाहते की कि आपके एरिया में किस तरह की चाई पत्ती चलती है यह हमवर करना होगा आपको आप क्या करें अपने आज पास इस चीज़ का पता लगाएं कि आपके यहां किस तरह की चाई पत्ती चलती है उस तरह की चाई पत्ती का हमवर करें सर्च करें तलाज करें दूसरे चाहे पत्ती के अंदर बहुत सारी वेराइटीज हैं दुनिया भर किसके अंदर क्वालिटी हैं आपने यह सेट करना है कि आप किस रेंज में काम दरना चाहते हैं कि माली जिये चाहे सिर्फ 70-80 रुपे से स्टार्ट हो जाती है पर केजी और 225 रुपे तक होल्सेल मिलती है सिटीजी चाहे इसे उपर फिर लीफ आती है जैसे गिरिंटी जिसको बोलते हैं उसके खोई लिमिटी नहीं है एक लाग 12,000 रुपे पर केजी भी मिलती है और यहीं चाहे सिटीजी चाहे भी पिछली बार 49,000 रुपे पर केजी आसाम की भी की है उसको छोड़िए वह तो अनलिमिटीड है आपको स्कुए वास्तानी हो सब बार के लोगों के लिए है अगर आप इंडिया से हैं आपने यह दखना है कि आप किस एरिया से हैं माली जी जो 120,30,40 तक की एवरेज की जो मौस्टली चाहे चलती है वह हमारे कुछ इस्टेटों में चलती है जैसे यूपी, बिहार, जारकंड जो गरीव एरियास आता है उन एरियास में यह चाहे खुब दोड़ती है और जो चाहे 150 से उपर स्टार्ट होती है और 1200 तक जाती है यह इस तरह की चाहे जैसे हमारा गुजरात हुआ हमारा बृच्छ को फाकर देख़ते हैं कि आज कर दोड़ता है यह पर कहां से करते हैं आपके आस पास जो लोग हैं वो किस हैसित के लोग हैं किस हिस्टाब के लोग हैं आप गल्साब से अपनी रेंज को सेट करें लुग दूसरी मेरा काम क्या है अब यह जा कितनी तरह की चाह पत्ती हैं यह देखें यह भी है यह सब काली काली है यह सब काली काली चाई पत्ती है मेरा काम है आपको इन काली काली चाई की विराइटी को परक्षना उसके बारे में बताना कि इन चाई को आपने कैसे परक्षना है कैसे मेहंगे और सस्ते भाव की चाई को आपने पहचानन नाई यह काम correct है कि यह मैं बताओंग आपको नम्बर एक और five लगेवी सिंगाल चाहे हैं कै chilie जो फेक्टर प्रिशा सब मिलती इनको आपस में कैसे मिलाना है इसको सम्हूर कितना कितना इसको समय यह एक test जो create होता है इक test जो पैदा होता है वो कैसे करना है वो मैं बताओंगा आपको आपने तो अपना homework करके मुझे contact करना है मुझे message करना है messages कीजी बजाए contact के और मेरी जो terms and conditions है पहले तो मैं कुछ लोगों को फिरी में भी गाइड करने को तैयार हूँ लेकिन अब ज्यादा वैस्ता ज्यादा कॉल आने की वज़ा से मुझे फिर इसके लिए स्पेशल काम करना पड़ रहे है अब जाहिल सी बात है जब इस्पेशल होगा तो फिरी में काम नहीं होगा इसके लिए मैं एक हजार रुपे फीस लेता हूँ अगर आप एक हजार रुपे फीस देने को तैयार है मुझे आप समझते हैं कि हमें देने चाहिए कुछ सीखने के लिए या अपने बिजनिस कड़ा करने के लिए एक नोलेज जो में दे रहा हूँ आपको मैं A to Z जनकारी दे रहा हूँ एक हजार रुपे गंदर तो मेरे एक हजार रुपे आप डिपोजिट करा दीजिए फोन भी बाद में कीजिए मेसेज भी बाद में कीजिए बे जिजक नॉट एंशन आपका काम होगा देखिए जो लोग सिर्फ आपको लोबावनी बाते करते हैं लालश देते हैं या उल्टे सीधी आपको आईडे देते हैं आम उनमें से नहीं हैं मैं पिछले नो सालों से ये काम कर रहा हूँ यानि कि मैं पिछले नो सालों से मेरे चाय पत्ती का बिजनेस कर रहा हूँ यह तो मेरे दिमाग में अचानक आइडिया आ गया यूट्यूब का मैंने फुशा कि यह आपको मुशाक्त हें जो आपके सामने परिशानी आई वह कम से कम उन्हों के सामने नई जो लोग इस फिल्ड में नए आना चाहते हैं नए लोग किसे फिल्ड में कॉम करना चाहते हैं यह मेरे दिमाग में एक आईडिया आया बेटे बेटा है और मैंने इसको यूट्यूब पे लॉंच किया नतीज़ा यह हुआ कि आज All Our India हर इस्टेट से हर इस्टेट से लोग मेरे कॉंटेक्ट में है और मैं उनको बराबर कोचिंग कर रहा हूँ उनको गाइड कर रहा हूँ और वो इतने सेटिस्फाई हैं इतने खुश हैं जिसकी उन्होंने कलपना भी नहीं की थी तो फ्रेंट्स बेजज़क होकर चाईपत्य बिजनिस किजिए और इसमें लग जाईए और बेज़ज़क होकर आप इसमें पुरा इन्वेस्ट आप कीजिए ओके एक मिन्ट के लिए उड़ दरना मेरे पास हैं आप कुछ कस्टमर जाते हैं बीज़ बीज़ मुझा टिक्टर प्रेंट्स बेज़ज़क होकर आप इसमें काम कीजिए अगर आपकी जेम में तिस पर तिस जार रुपे भी हैं तब भी आप कीजिए आपकी जेम में एक लाग रुपे उसे ज्याद हैं तब भी कीजिए आपकी जेम पांच जार रुपे हैं तब भी कीजिए अगर पाँ जार उपे हैं तो मैं फीस नहीं लोगा अपसे, दस जार उपे तब नहीं लोगा, अगर आप जिए मैं 30-35 उपे, तब लोगा आपसे में जार उपे, तब तो मैं फीरिगाई आइडे देदूगा आपको, यार, अपना जमीर जिन्दा है, हमें मालूम है, किस से लेना है, किस से नहीं लेना है, पैसे के लिए नहीं जीते, जो लोग इस लाइक हैं, पैसा दे सकते हैं, उनसे पैसा लेंगे, और जो लोग नहीं दे सकते, गरीब लोग हैं, उनको फिल्मी भी सेवा करने को तयार है, बसरते वो इस लाइक हो, ऐसा नहीं हो कि वो भी बोल में बहुत ही कमजोर आलत में उसको भी में फिरी में कोचिंग करने को तया है ठीक है तो फेंड्स मामला यह है कि बहुत से लोग इसमें कहते रहते हैं कि कि इसमें एफ एससाई लेना है कैसे लेना है क्या लेना है आप कैसी बाते कर रहे हैं आप चाहे को बना बना नहीं रहे चा एको बना नहीं रहे हैं आप चाय को खाली स्हेल करें के महस्ट उनके लिए होगाई जो फूड आटम तयार करते हैं उन्स के लिए यह सब चीज है घॉश्ट का कहना है कि अगर आप कोई खानीपीने का सामान पेकिंग करते हैं तो इसे लिए फूड पेकिंग लैसे अगर आपका एक वह बैसिक लैसे साफने लेना होता है सब दोक्टरों को मॉनिटर करता है उसको बोलते हैं कि ऑक उसकी हाँ एक ऑफिस होता है खाल्य विवाग का वहां जाएं आप वहाँ पर आप बैसिक लाइसे सब्सक्राइब जिसकी मातर दो हजार के असपास फीस होती है और आप भी मत जाएं आपके पास जो सी होता है जिसको में चार्टर एकाउंटेट बोलते हैं उसके संपर्ख में आई आप उसको आप बोलिए कि हमारे लिए आप एक फूड पेकिंग लाइसेस अवेलेबल करा दीजिए यह उनको बात क्लियर कर दीजिए कि चाय पत्ति के लिए चाहिए क्योंकि फूड पेकिंग में और फ इसके लाव कोई जरूत नहीं है अगर आपका बारह हजार रुपे से उपर का लाइसेस हो जाए बिजनेस हो जाए तब आपने फिर एक से संट्रल वो सोरी इस्टेट लाइसेस लेना होता है वह भी तब अगर आपका एक डिस्टिक से दूसरी डिस्टिक में माल जाए जैस तब लीजिए आपका काम हुआने कुछ शुरू किया नहीं पहले इसे हो कह रहे है कि हमें कौन सा लाइसे लेना है कुछ नहीं है आपने इस फाली बैसिक लाइसे ले दीजिए फूड पेटिंग लाइस के नम पर और काम शुरू कर दीजिए ठीक है रही बात उसकी बहुत एक साल के अंदर 25 लाग रुपे तक आप बिजनेस करते हो तो फिरी है उसकर को टेक्स नहीं है आपको जैस्टी लेने की ज़रूत नहीं है पहले यह लिमिट पांस लाग रुपे तक की थी तो आप देख लिजिए कि आप कितने लाग का बिजनेस कर रहे हो बदाए यह आप अगर आप दुकंदारों के ऊपर पहले से ही काम करोगे तो फैल हो जाओगे कृकंदार भी होता है जब मार कीटे कंदर पहले से बैठा हुआ भी है वो आपको खायेगा वो किसे आप नहीर हो कि बात .... अगर उसने बात भी कर ली तब आपसे जूट मूट क्या बोलेगा कि नहीं है इस रेट में नहीं मिलती है हमारे बहुत अकमरेटे मिलती है तो मारजन अगर आप उसके कुशामंद मिन्नत करोगे तो आपका सारा मारजन खा जाएगा तब वो कहएगा चमाल रख जाओ पेसे बार में दोंगा इसको पेशने के बार तो फैल हो जाओगे आप नहीं नहीं देखिए जैसे नेता पबलीक से होता है जिस नेता के साथ पब होती है वो भी नेता होता है तो आप यह देखिए अपने अंदर जांकर अपने गरेवान में कि आपके अंदर क्या नेतरतों करने की समता है अगर नेतरतों करने की समता है तो अपना अपने दुकान खोलिए अपना ठीया लीजिए अपने घर से काम को शुरू कीजिए आपकी कौल्टी लुबावने लगी तो वह उसके पास चो जाएगी बताएए वह आप के पास आएगी बसरते आपकी चीज दमदार होनी चाहिए एक मौका वह को जुरु देगा है और आप तो अपने आपको खुश किसमत समझे आप ऐसे यूग में जी जिस यूग में सोशल मीडिया है सोशल मीडिया की ताकत का मतलब समझते हो देखो मैं कहां पर बेठा हूँ आप से बात कर रहा हूं यह सोशल मीडिया की ताकत है मालों मैं आपको एक बात का छोटा सा एड़र्टाइजिंग देने के लिए अख़बारों को पाँच पच अजार रुपे कीमत देनी होते थी आप के पास अब उससे कहीं गुणी ताकत है माल लेजे आपके फॉन में 200-500 वाट्सअप नमबर है आप उनको सेंड कीजिए अपने काम के बारे में माल लेजे आप फेस्बुक चलाते हैं फेस्बुक को टेक कीजिए फेस्बुक में 5000 फ्रेंड्स होते हैं सब को SMS कीजिए साब मैंने ये फला फला करके बिजनिस जोड़ा है और सोशल मीडिया के और बहुत सारे सिस्टम में आज अज कल उन पर भी अपनी वो शेयर कीजिए बताईए मेसेज लिखिए कि मैंने ये काम शुरू कर दे है तो उससे लोग आएंगे आपके बास आप एक चीज़ को कैल्कुलेट कीजिए आप एक दिन में अमीर मत बनिये मालेजी आपके पास आज के एक दिन जब आपने काम शुरू किया एक दिन में पांच कस्टमर आए ठीक है रोज पांच आए तो महिने में कितने हुए है मैं कल्कुलेट करके बदाता हूँ अरे मेरा तो किल्कुलेटर भी काम नहीं कर रहा है आप जोड़ लीजी मेरा मैथ थोड़ा कम जोड़ रहा है मैं आपको आइडिया बता रहा हूँ मान लीजी एक दिन में पांच आए और मेहने में कितने आगे आपके पास आपने जोड़ लिया अब क्या हुआ कि जब यह जो पांच आने शुरू है और एक पोच आ लेगे आपसे तो पंदरह दिन में उन पांच में से एक कस्टमर रिपीट होना शुरू होगा आपके बस तो जो मैने बार में आपके पास कस्टमर है उन में से कुछ कस्टमर रिपीट हो जाएंगे महिने में नमबर एक दुकंदारी फिर वाहते बढ़ने शुरू होगे नमबर दो वो दूसरों को बताएंगे कि वहाँ से चाय लाते हैं तो बहुत अच्छी दुकान खुली है फिर वहां से आएंगे रिफरेस से नमबर तीन आपकी प्वालिटी का छाई पियेंगे तो उन से वो खुद ही पूछाएंगे कि चाय पत्ति कहान से लाते हो तो पका आपका रिफरेस देंगे कि हम उन चाय पत्ति वहाँ से लाते हैं तो आप ही समझे लिजिए करीब चार पांच मेने में आपके पास 13 से 40 तक कस्ट्मर आने शुरू हो जाएंगे और 30 से 40 कस्ट्वर आने का मतलब समझते हो आप यानि कि आपकी करीब 25-30 किलो चाय बिकनी शुरू हो जाएगी रिटेल में और एक केज़ी पर आपके 70-80 रुपे कहीं नहीं गए तो मल्टिपलाई कर लीजिए आप 60 रुपे से ही कर लीजिए आप 60 से भी मत कीजिए 50 रुपे से कर लीजिए यानि कि आपकी आपके पास एक दिन में 35 कस्टमर आए और 50 रुपे आपको मिले तो जोड़ लीजिए हिसाब लगाईगे कितने फैसे आपके बनगे बने नहीं फिर आइस्ता आइस्ता रेंज स्टर्ट कीजिए रेंज इसके अंदर मान लीजिए धी तरह की रेंज में कम से कम कीजिए श्टर्ट की जिए hyvin रेंज की जिए ooh कि यानि की एक रिए श्टर्ट के याफ कृरीब 123 से पारल इलागा पे- आपके आपके अलागे में वो आपको आपने क्या करना है जब आप काम कर एंगे आपको दो-तिन में ने अंदर इस बात का मालूम हो जाएगा कि किस तरह के कस्टमर जएदा हैं किस चाहेगे किस रेंज एक सफ़साभ पर अपना डिसेर न लेना है कि मुझे इस रेंज में ज्यादे निवेस्ट करना है इसका माल ज्यादा करिदने हैं वहाँ होगा तब होगा बाद में हो अभी नहीं हो सकता लेकिन तीन तो तीन में तो कम किजिए एक रेंज लीजिए 220-230 उसको प्रीमिम चाह बोलते हैं वो लीजिए एक चाह लीजिए आपकरी 180-190 का असपास की वो चाह बहुत अच्छी होती है एक चाह लीजिए आपकरी 150 की इंट यह करना और सब पर करके सांची करम अफनाना अगह आगेश्य को सामघव नमबर एक हो गए काम और हमने क्या करना इसके अंदर अग आपने गरींटी ग्रींटी में भी अच्छा आपया भी उन भी बढ़ा दो और गृंतीमें आपने क्या करना है 2-3 एरग प गिरिंटी लेकर आपको बहुत सस्ती मिलेगी और उनको पैक करो वह बहुत मेंगी मिखेगी हाफ 50% मार जाना इसमें 50 अभी 50% मार जाना मिलेगा गिरिंटी के अंदर आपको लूज लेकर आएं अच्छी वाली मैं आपको बता दूआ आपने किस उसका इनके कुछ कोड नंब की किस कोड की आपने लानी है पूरा आदा मार जाना है 50% कम नहीं है बहुत है उसमें भी आपके लिए कमाई होगी वह तो आपका इदर तीन रेंज इतर होगी तीन रेंज आपके गिरिंटी में होगी छे रेंज होगी फिर इनको भी आप सेहल करें कि इतनी से बैचेंगे आप 50 गराम बेचेंगे 100 रुपेगी बेचेंगे 50 जरुपे मिल जाएंगे आपको पक्ता दिरिल्टी में बहुत माल जाने तो कहना का मतलब है दोस्तो काम शुरू कीजिए कोई दिक्कत नहीं आपने ठिया बनाईए हाँ आपने काम को अच्छे से अट्रेक्ट कीजिए अच्छे से बोर्ड बनवाईए आज कल साइन बोर्ड बन जाते हैं बहुत अच्छे से और बहुत अच्छे से फलेक्स बोर्ड बन जाते हैं उनको आप बनवाईए अच्छे से डिस्पेले अच्छा कीजिए कहना का मतलब है अपने काम का अपने उसका एड़टाइजिंग का डिस्पले अच्छे से बनवाईए अच्छे से कीजिए वो लोगों को अटोमेटिक आपकी तरफ गसिट के लाएगा कोई भी आदमी एक बार तो आपको मौका जरूर देगा अग वो आपका वहिवाहर आपकी क्वाल्टी उसके पर डिपेंड करेगा कि वो दो बारह भी कस्टमर आपके पास आएगा की नहीं आएगा पक्का आएगा देखिए द्धान से नहीं जीए मैं जिस गाउं से हूं उस गाउं का अच्छा मेसेज नहीं बार वो क्रिमिनल आप उस गाउं से आपका वाईवार तो बहुत अच्छा है, आप तो बहुत अच्छा आदमी हो, तो वह औरों को भी मेरे लिए रेफरेंश देते हैं, जाओ, वह तो बहुत बड़े लड़का है, बहुत अच्छा वाईवार है, तो मेरा आहज तक इस दुगान पर किसी से को अगर को भी का है क्या है, पर को आप करना है, पर दाएवाम दनिलिए लंएगाई, उस को हम बीने को बात में गाया है, जोन मैं श्रून आता नहीं कि पैसमेंश पर सब लिले लिए लेगाई रही हूं åस सब को बोलते हैं, जासे आप अगर को दिक्कत्र देखा दो हम से तो नतीजा यह है कि कस्टमर नमसे बहुत कुछ है, तो दुखंदारी का यह उसूल होना चाहिए कि कस्टमर को नराज मत करो, जबड़ो मत उससे, बैस मत करो, यस में बन जाओ, ओके, एक मिंट के लिए बस और होड़ करना, बीच में और आ गया, तो फ्रेंड्स में कहना चा एक बात समझें आप, एक आदमी जब मजदूरी करता है, वो सुबह से लेकर शाम तक तसला उठाता है अपने सरपन, बीच-बीच में कस्टमर आ जाते हैं, तो मैं आप से क्या बात तर रहा हूं, वो भूल जाता हूं, तो क्या बताने वाला था, मैं दिमाग से निकल गया अब गए, अब अंदेरा हो चुका है, मैं वीडियो इसलिए राट को में बना रहा हूं कि आप शोर भी मने कम हो जाएगा, और आपको में इच्छे से गाइड मी करता हूं, तो मैं क्या कह रहा था, उसी टोपिक पर आता हूं, मैंने कहा था कि वाहर अच्छा होना चाहिए िए आपका, और quality छहनी चाहिए, उसी के दम पर, याद नहीं आ रहा में बुल घाया हूं मैं दब बिलकुल सरूर में आ गया था, बहुत अच्छी बाते ही बताने वाला था आपको, थिर बोल गया हूं आ हा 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 क्या थी क्या थी क्या थी? Oh my God कि आज में इस वीडियो में सब कुछ बताने वाला हूँ अपको लंबी वीडियो हो गई कोई बात नहीं इसमें यह है आख कर बोले हूं उसको में सौरी आगी वीडियो में बताओं रोसको में चलिए एंट कि वह तो यादा है नहीं लेकिन उसमें थोड़ा और जोड़ देता हूँ कि वह यह आपने समझना है कि जो लोग नए हैं नई कम इनिवेश्ट करना चाहते हैं और वह इस बास से डरते हैं कि हमें दुकान बीड में कौन देगा बीड में दुकान मतलो आप ट्रेंड नहीं र जंगल लाम में मैं जंगल अंदर बेठा हूँ आईए मरे पास अप कर मेरे पास कभी आप आएंगे तो यहां जंगल हिह सर्थ अपनी काबियत के ओपर पैढ़ पर बैठा वाऑं और यहिफ़ काम कर रहा हूं किसले नो सालों से किसी न मुझे बजार में थी बॉल जाते हैं तो बाड़ी माजरी गाउं का है कब्जा कर लेगा जगड़ा करेगा हरामी है इस तरह की पाते बोले पुद ही हमें दुकान नहीं थी अब नतिज़े यह है कि हम यह आपर रोड पर हैं आउट साइड में गंगों के अंदर यही पर काम कर रहे हैं खुश ह सब खुश है तो केनी की बात यह है अपना वैवार अच्छा रखे है ठीक है और अपने प्वालिटी इच्छी रखे इसे से काम आपका हो जाएगा और दुकान में आपको सस्ती मिलेगी अंदर लेगर बेठेंगे ना तो बहुत कुछ महां महेंगा मिलेगा आपसे पगड में शेयर करूँगा और फ्रेंड्स मुझे खुशी होगी कि मेरी थोड़ी से नोलिज से आप अपना काम स्टार्ट करेंगे मेरे लिए यह गरो की बात होगी फखर की बात होगी we proud of you all of you okay thanks love you so much सभी फ्रेंड्स को और मेरी एक घजार विपीस देने बिलकुल न बोलें okay friends love you